इस वक्त की बड़ी ख़बर है, इस्राइली सेनिकों पर हमले का वीडियो सामने आ गया है, ये तस्वीर है आपके सामने हैं, देखें किस तरीकिस हमाँ से ड्रोन अटाक का ये वीडियो जारी किया है, इस्राइली सेनिकों पर हमले का ये वीडियो बिल्कुल बिल्कुल देखे लगातार ये तस्वीर हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं कि आखिरकार किस तरीके से इसराइल में अटाक को अंजाम दिया कि और ये ड्रोन से ड्रॉपिंग की गई है बॉंज के और ये दिखा रहा है कि कैसे पिन पॉंटेट लोकेशन्स पर जहां पर इसराइल की सेना लगातार पेट्रोलिंग कर रही थी वहाँ पर मौझू थी उन लोकेशन्स को टार्गेट किया गया और ये तस्वीर हम आपको दिखा रहें बताने की कोशिश कर रहें कि आज एक एक पांच हजार जो रॉकेशन्स दार्गेशन्स साथ साथ इसराइल के अंदर कई मल्टिपल जगों पर ये टार्गेट किये गए अगली बड़ी खबर जल्दी से आपके सामने जहां गाजा पटी में बुल्डोजर से बॉजर हटा दिया गया बुल्डोजर से बैरिकेटिंग तोड़ी गई है तस्वीरे भी इसकी सामने आ गई है ये देखिया आप तस्वीरे जहां पर बुल्डोजर का इस्तवाल कर ब अब आपको छे तस्वीरों के जरी आप दिखाने जा रहे है कि किस तरीके से आज ये पूरा घटा करम सामने आया है, किस तरीके से हमला हुआ है, ये देखे जरा, सीमा पर बंप से हमला किया गया, बुल्डोजर से बाड़े तोड़े गया, टैंक पर कबजा कर लिया गया, श तरीके से तबाही इस वक्त मची हूँ, तुम्हारे साथ बेहत खास मेहमान इस वक्त जुड़ रहे है, मेजर जर्नल रिटार्ट भी की दत्ता सर, एस डिफेंस एक्सपर्ट हमें जॉइन कर रहे हैं स्टूडियो में, इसके लावा मुकेश को पूर राजदूत हमें जॉइन कर चुके है, साथ ही साथ दीपक वोरा सर को भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हमारे साथ जुड़ रहे हैं, सबसे पहला सवाल दीपक वोरा सर आपी से ले रहे हुई, जो तस्वीरे लगातार सामने आ रही है, अन्प्रेसिडेंटेंटे हुई, लेकिन सब नाकाम. पैलिस्टीनियन्स जो हैं, जब इस्रेयल की स्थाफना हुई थी, अरब होमलेंड की बीच में, ब्रिटिस सरकार ने वहां पर बैमानिया की थी, तो उसको वो कहते हैं, अल-नकबा, अरबिक में इसको मतलब होता है, कलामिटी, काटेस्टिफी जए सब खत्म हो गया, अरब अरब होता है, इस्रेयल एक पालिसी नहीं चलेगी, थोड़ा से पैलिस्टीनियन्स जो टेरिक्रीट्रीज हैं, हमास की कंट्रोल में हैं, वहां थोड़ी एकॉनमी ज़ादा करें, दवाईयां बेजें, पानी बेजें, उनको कंस्ट्रक्टिवली एंगेज करने की कोशिए कि अक्सर हम यह भूल जाते हैं, वह पालिसी फेल हो गई है, अब जो हम देख रहे हैं इस समय, इरान पूरी तरह से हमास के साथ है, उन्हें आम कर रहा है, बातचीत हो रही थी, साओडी अरेबिया और इसरेयल की बीच में पीस समझाता हो रहा, अमेरिका करेगी, साओडी पूरी दुनिया पे चाया हुआ था, लेकिन पिछले सालों से अफगानिस्तान आ गया, फिर युक्रेन आ गया, फिर साहिल में जो हो रहा है, लोग भूल रहे थे, और इंटरनेशनल मीडिया अटेंशन अगर आप चाहते हैं, आपको कुछ का कुछ नोटंग की हो, शमा की आपको करेंगे, लेकिन पहले अपडेट अब तक का दे देते हैं, कि इस तरीके से दोनों ही देशों के बीच, या दीपक वोरा सर ने कहा, इसराइल और एक तरफ जहां पर आतंकी लड़ रहा है, फिलिस्तीन की तरफ से, उन दोनों की बीच महाई उद्ध का जो सीन बना ह इसराइल का जवाब 17 मिलिट्री बेस इसमें तबाह कर दिये गए है, इसके अलावा अपडेट आपके सामने ये भी रख दे कि हमास के हमले में 540 प्लस आम लोग जख भी बताए चाहरा है, इसराइल का जवाब 4 ओपरेशनल कमांड पर हमला बोला गया है जवाब में, तो क जो सिचुएशन अभी पैदा हुई है, जिसके अंदर पहली बात तो इसराइल सप्राइज हो गया टोटली और जो हमास को लीड मिली सप्राइज के चलते, जो उन्होंने रोकेट अटेक किया, उसे अटेंशन डेपोट ही, उसके साथ में उन्होंने छोटे-छोटे जिसके चलते इसराइल को शुरुँ-शुरु में नुकसान हुआ, और बहुत सारे सिवलेन्स को अभी और बहुत सारे इसराइली सिहनिकों को भी होस्तेज बनायाया है, तो अभी जहां तब इसे इसराइल का सुवाल है, उनकी परायटी देगी, पहले जो हमास के करना तो आगे चलने वाले दिन में यह तुरंत खतम होने वाला नहीं है यह थोड़े दिन यह खिचेगा जब तक कि पूरे जो हमास के लड़ा के अंदर गुसे हैं अर्बन एरिया के अंदर यह अर्बन वार्फेर की लड़ाई बहुत मुश्किल लड़ाई होती है जिसमें इस बाद परिया बोलते हैं तो हमास उसका फैदा उठाएगा उनके लड़ाके इस जूद में ट्रेंड हैं और किसी भी सेना को दुनिया में बिलड़ाई लड़ना बड़ा मुश्किल काम है आपको याद होगा युक्रेयन रशिया की बाग्पूर्ट को कैप्टर करने में इस बीच बहुत पैतपूल हो जाता हैं यह भी सुनवादे कि भारत पे इस्राइल के राजदूत की तरफ से अभी मौजूदा जो स्थिती है उस पर क्या कहा गया है ज़रा सुनवाता है कियो क्सक्राती है अधर बडियुत क्या-whים प्रेजलिबीस भंस, Padol. मिल्स क रहरारी की पापिफ कर सक्ष्या हमें आपका है नवीन कानरा क्वारी किया कि रूर्ड्छकी हम पर्पता है क्स्यां old ज funciona मैं झाप्ता है नाराग्म विल्स ओल्स ह new यौर Israel will retaliate, Israel will go after the perpetrators and make sure they cannot repeat this kind of atrocities again.